समाज जीवन भी तब ही प्रगति कर सकता है कि जब नित्य नूतन हो नित्य नूतन प्राणवान हो तब ही जाकर के होता है और इसलिए हमारे देश की नईवापिड़ी उसमें वो सहस चाहिए वो जज़वा चाहिए जिसमें इनोवेशन का इरादा रहे कुछ लोगों को यही धर लगता है यार करूँ लेकिन फेल जाओं तो मैं करूँ तो फेल जाओं तो दुनिया में कोई इंसान देखा है आपने जो फेलियर हुए बिना सक्सेस हुआ हो कभी कभी तो सक्सेस का रहस्ता ही फेलियर बनाती है और इसले फेलियर से घबराना यह जिन्दगी नहीं होती दोस्तों जो कुनारे पर खड़ा है वो डूपता नहीं दोस्तों जो पानी में चलांग लगाता है वो डूपता भी है और डूपते हुए तहरना भी सीख भी लेता है किनारे पर खड़े रहकर के लहरे गिलते हुए जिन्दगी पूरी कर देता है जी जो लेहरों को पार करने का तो सामर्त उसमें आता है जो तालाब में नजी में समंदर में कुद्री की का लोहा लेकर करके चलता है स्वामी बीबे कानन जी ऐसे युवानों की अपहिक्षा करते थे ऐसे नौजवानों की अपहिक्षा